नमस्कार बहुत स्वागत आप समका देख रहे हैं आप जो तिश्दिशा इस्पेशल आपके साथ में हूँ आपका इश्टो फ्रेंड संतोशी बहुत दिनों के बाद आज जो जानकारी हम आप तक पहुँचाने जा रहे हैं वो अपने आप में ही बहुत बिलक्षण जानकारी है वो अपने आप में ही बहुत अद्भूत जानकारी है और इस जानकारी का जो मूल से धानत है वो आप सब के जीवन की शुभता है आप सब का जीवन कितना शुभ रहेगा यह इस कारक्रम में हम बताएंगे आज की जानकारी खास तोर पर कुछ बिनोत्प्री जानकारी है बिनोत्प्री मतलब हसाने वाली आज हम आप लोगों के लिए जो जानकारी देंगे उसमें बताएंगे कि क्या लक्षण होते हैं जो कोई पुरुष ध्यान दिजेगा जो कोई पती पती कौन बनता है पूरी तरह से अपनी पत्नी के कबजे में होता है जिसे आम बोलचाल की भाशा में जोरू का गुलाम कहते हैं पत्नी के कबजे में पत्नी ने कहा नहीं मतलब पति ने कहा जी भाग्यवान जैसा आपका आदेश कुंडली का वो कौन सा ग्रह है जो पुरुष को ऐसे बांध लेता है आपके आसपास घर परिवार नातेदार रिष्टेदार में चार छे केसेज ऐसे जरूर मिल जाएंगे जहां पर पुरुष अपनी धर्म पत्मी के वश में है पुर्थम द्रिष्टेया यह एक शुभ संकेत है खास तोर पर व्यक्तिगत तोर पर दामपत्ते जीवन के सुगंता से चलने का यह एक शुभ है यह एक सद लक्षण है यह एक सकरात्मक लक्षण है मानता हूँ है परन्तु जब यह एकसस हो जाए और कम्प्लीटली एक तरफा हो जाए तो यह अच्छा नहीं माना जाएगा क्योंकि रिष्टे तो और भी होते हैं अब अचानक से मैडम जी ने कहा खबरदार अगर आपने अपनी बहन से बात किया नहीं जाना है राखी में क्या जरूत राखी में जाने की कौन सा जो है तुवारी बहन रोज रोज आती है उसने कब आया है वो कब आई मतलब एक बात मैं बताता हूँ यहां पर तो कि बात रिस्टों की चलने के लिए है तो एक बात जाननी यहां अनिवार है कि रिस्टों में कभी दिमाग नहीं लगाते हैं जब रिस्टों में दिमाग लगने लगता है सोच लगने लगता है हम सोचने लग जाते है रिस्तों के विशे में जब दिमाग लगाते हैं तो रिस्ते नहीं चलते हैं बिखर जाते हैं और फिर ऐसे रिस्ते नासूर बन जाते हैं दुख देने लग जाते हैं दुख देने लगते हैं तो अब बहन से रिस्ता तोड़ दिया, भाई के लिए अचानक से मना कर दिया, कई बार हमने माता पिता से भी मना करते हुए देखा है कि पत्नी कहती कि नहीं बात करनी मम्मी से, नहीं बात करनी पापा से, मतलब रिस्ते में दिमाग, तो मैं इस पर नहीं जाओंगा कि मम्मी पापा ने क्या गलतियां किया है या बहनों ने क्या गलतियां किया है भाई भायों ने क्या गलति की मैं इस पर नहीं जाओंगा मूल आज जो हमारा विशह है वो है पत्नी की ही वाली चलने देना इसका एक पक्ष हमने बताया कि ये सकारात्मक है लेकिन एक ही जगह है सकारात्मक अब वो आप टै कर लीजिएगा कि आपको एक के जगह चाहिए कि हर जगह चाहिए मैंने अपने कई फेस्बुक पोश्ट हो गए पर भी लिखा है चल जाएगा रिस्ता एक कर ले बस चल जाएगा दोनों कर ले तो रामराज्य आ जाएगा तो यह एक अलग तरह का विश्य हो गया और हम अलग तरह के विश्य पर आए हैं इसके दोनों सिध्धान्तों को समझने का प्रेत्न करना होगा आप लोगों को हमारे साथ करना होगा, समझ कर करना होगा, दोनों सिध्धान्त, आती सरवत्रो वर्जएत, आती हर जगह वर्जित होता है, ग्रहों की चर्चा करेंगे, लेकिन रिस्तों को सुल्जाने की जिम्मेदारी भी परमात्माने प्रकृत्रे हमें सौपी है, तो मैं उस चीज पर भी उस विशे पर भी प्रकाश डालोंगा जरूर उस चीज को भी मैं समझाओंगा जरूर अगर एक कई पक्ष देखेंगे तो बाकी रिष्टे खत्म हो जाएंगे नतीजा ये निकलेगा ऐसे लोग कई बार गाधे वक्त में रोते हैं ऐसे लोग जब मुसीबत पड़ती है जब कंधों की आवशक्ताएं पड़ती है जब जरूरते पड़ती है तो रोते हैं क्योंकि आपके पास बस एक रिस्ता है और वो है पत्नी का या पती का कुंड़ी के योग पर चर्चा करेंगे हम लेकिन दो जानकारिया दे देते हैं 6 दिसंबर तक अभी हम गाजियाबाद में है 7, 8, 9 तारिक को आप इन दोर में हम से मिल सकते हैं 14, 15, 16 तारिक को दिसंबर महिने की चंडीगड में और 27 दिसंबर से 27 दिसंबर से 2 जनवरी तक लगातार टांडा अमबेटकर नगर मुलाकात कर सकते हैं आप दिये गए किसी भी नंबर पर वाट्सअप, टेक्स्ट मैसेज या कॉल कॉल थोड़ा सा कम किया करिए, वाट्सअप जादा किया करिए जिससे बाकी समय बच जाए तो सारी जानकारिया आपको वाट्सअप पे टेक्स्ट मैसेज कित्रू मिल जाएंगे आईए अब हम उन ग्रहों की चर्चा कर देते हैं जिन ग्रहों की कारण एक पुरुश, एक तथा कथित मर्द मर्द शब्द बहादुर का विशेशन है, सिनॉनिम है मर्द करें हम मर्द हैं, मतलब यहाँ पर वेंजना शब्द शक्ति लगती है हिंदी को अच्छे से पढ़ने वाले बच्चे जानते होंगे तो कौन से ग्रह है, सबसे पहली चीज यदि किसी पुरुश के जन्मानक में सब्तम भाव में, सेवन्थ हाउस में कोई भी सौम में ग्रह, इस्पेशली चंद्रमा, शुक्र, अथवा, बुध, अथवा, ये तीनों, अथवा, इन में से कोई भी दो बैठा हो, तो ऐसा पुरुश, निश्चित रूप से अपनी धर्मपत्नी के कबजे में होता है मुठ्छे में होता है, अनवरत प्रयासों के उपरांत भी उसके कबजे से बाहर नहीं निकलता, निकल पाता और अपने ही बच्चों से भी वो वेंग बगार पाता है, कि आप तो जोरु के गुलाम है, कहीं हसते हुए, तो कहीं त्योरिया चढ़ाते हुए, लेकिन ये मिलता जरूर है, ये करोणे में ये शब्द जाते जरूर है, कोई छाती चौनी करके मुँपे बोल देता है, तो कोई पीठ पीछे बोलता रहता है, बोलता रहता है, अब ये बहुत बड़ा सा एक कुशे, अच्छा, किया क्या चाहिए, आप अभी लाश्ट में कमेंट करेंगे, कि कुछ हुपाय बता दीजे, और जो पत्निया पकड़ के वैटी हैं, वो तो कता ही नहीं, आज कहेंगे कुपाय बताईए, कहेंगे चलने दीजे, सब सही चल रहा है, नहीं, देखिए, मैं आप लोगों का दोस्त भी हूँ, एक जोथशी होने के साथ साथ, मैं आप लोगों का दोस्त भी हूँ, लिहाजा मैं कताई ये नहीं कहूंगा कि रिस्तों को बल पूरवक चलाया जाए या रिस्तों को किसी भी तरह से दिमाग से चलाया जाए रिस्ता सिर्फ दिल से चलता है और रिस्ता सिर्फ त्याग से चलता है बस, इतिहास उठाकर देख लीजेगा, त्याग और दिल के अलावा, तीसरा शब्द अगर रिस्ते में कुछ भी आया, कोई भी एक भी शब्द अगर आ गया, तो नहीं चलेगा, चैलेंज है, गारंटी है, नहीं चल सकता, और जो विशे आज का हमारा है, जोरु का गुलाव, पत्नी के वश में रहने वाला पती, माताएं रोती बिलखती पढ़ती रहती है, कि मेरी बहु ने मेरे पती को कबजे में कर लिया है, कुछ करिए, छुडा लीजिये, कुछ खिला दिया है, उसकी सास ने मेरी समधन ने कुछ खिला दिया है, कुछ बांध दिया है, होता है, मैं इनकार नहीं करूँगा, होता है, लेकिन मूल है आपके बच्चे अर्थात, उस लड़के के जर्मांक में योगी ऐसा था, कि इस प्रकार की पत्नी या इस प्रकार का ससुराल मिलेगा, अब आप उसको काट नहीं सकती है, उसके साथ जीने की आदत डालिए, त्याग करिए, अपने पुत्र का त्याग कर दीजिए, रिष्टा चल जाएगा, अब फिर यहाँ पर आपकी दिमाग में ये भी आएगा, कि अकेले कैसे कोई करे, क्या कर सकते हैं, सर फोर दीजिए, आप बताएए ना रास्ता, कैसे अपने पच्चे के लिए आप लोग करते हैं, बेटा गाली दे देता है, बेटे हाथ भी उठा देते हैं, चोरी कर लेता है, ATM लेके भाग जाता है, लेकिन आप उस समय त्याग करती हैं, त्याग करते हैं और माफ कर देते हैं, माफ कर देते हैं हर्दे से सोचते हैं और रिस्ता चल जाता है बच्चे का फिर अच्छा भी वक्त आता है और सुधार लाता है बच्चा तो आप आज जाना आपने की कुंडली का यूग क्या होता है जोरू का गुलाम पत्मी के वश में रहने वाला देख लीजिए और आज लड़किया वो खुश हो जाएं जो शादी की तैयारी कर रही है और जो चाहते हैं कि बस अच्छा ताजुद देखी एक और इसका हम पक्ष बता दे रहे है वही इस्त्री अगला पक्ष देखिए आप लोग को आनंद आ जाएगा भी उच्छा के ताली बजाएंगे वही इस्त्री जब खुद मा बनती है और उसकी बहु आगर के उसके बेटे को पकड़ती है तब वो बिलविलाती है तब उसको दुखता है तब उसको सालता है ये है ये जो तू लूटी है आन को तो ही लूटी है आन आप किसी को लूटेंगे तो कोई आपको भी लूटेगा ये तो सास्वत नियम प्रिक्रितिका चली रहा खुब सारे आप लोगों ने इस पर शौर्ट मुवीज देखी है जिए तमाम ऐसे आप लोगों के सामने किससे आए बहुत कौमन सा विशा है कि आप ब्याहक की आई तो चाह रही कि पती को लेकर के शहर में अकेले रहे और जब बहु अपने पती को अर्थात आपके पुत्र को लेकर जाना चाहती है तो आपको दुखने लगता है काहे भीया सुत्रवा बदल गया क्या सुत्रवा बदल गया अरे हम तो बिल्कुल नहीं कहेंगे अपनी बहू से की जो है तुम यहां रहो हमारे साथ रहो ब्याह की आई हो जाब तो ऐसे ऐसे बतियाएंगी और जहिया बहु आई उसके बाद से फिर जैसे लगता है कि बस गया लड़का अरे ये क्या है यार एक लड़का को तुमने भी तो लिया है तो तुम्हा लड़का भी जाएगा तुसमें ये तो प्रकृतिका नहीं है मैं इ इसके लिए कहे कपार फोड़ना अपना या किसी और कपार फोड़ना जाने दो खुश रहो स्वाबलंबी बनो मजबूत बनो ये प्रकृतिक व्यवस्थाएं है ये प्रकृति व्यवस्थाएं देती है इसमें हाय तोबा ना मचाओ न कपार फोड़ो ना फड़वाओ चल प्रमात्मा अब इसमें मैं क्या आप लोगों के लिए प्रार्थना करूं कि आप लोगों की जीवन में मतलब आप गुलामी ही पाओ ये सा तो मैं कहूंगा नहीं रिस्तों को समझें आप लोग संतुलन बना के रखें हर रिस्ते का अपना अपना महत्त होता है अपने अपने अस्थान पर होता है रिष्टे के लिए समेशा दिल से हर्दे से निर्ण लिया करिए दिमाग मत लगाईएगा नहीं तो पच्चताएंगे बहुत बहुत शुक्रिया धन्यवाद प्यार बनाये रखिएगा नमस्कार शिरादे